फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जिन व्यापारियों ने QRMP scheme ऑप्ट की हुई है उनकी GST challan कैसे क्रिएट करें। तो सबसे पहले हमें आना होगा जीएसटी के पोर्टल पर, और इस पोर्टल पर आने के बाद हमें जाना होगा सर्विसेज वाले टैब के अंदर, और उसके बाद उसके बाद पेमेंट्स वाले टैब के अंदर create challan के ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद हमें यहाँ रीज़न फॉर चालान सिलेक्ट करना होगा, monthly payment for quarterly return या एनी अदर पेमेंट। अगर QRMP scheme के अंदर चालान भरनी है तो हमें monthly payment for quarterly return के ऊपर टिक करना होगा। उसके बाद यहाँ फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट करना होगा और जिस मंथ के लिए चालान भरने वाले हैं वो मंथ सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद चालान टाइप सिलेक्ट करनी होगी, 35% चालान भरनी है या challan on self assessment basis भरनी है, तो हम यहाँ challan on self assessment basis पर टिक करेंगे। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें यहाँ रिलीवेंट कॉलम में टैक्स अमाउंट एंटर करनी है। जो टैक्स आपको भरना है उस कॉलम में आपको अमाउंट एंटर करनी है। उसके बाद पेमेंट मोड सिलेक्ट करना है। आपको जो भी पेमेंट मोड सिलेक्ट करना है वो कर सकते हैं। मैं यहाँ ई पेमेंट सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद create challan के ऊपर क्लिक करना है। अब हमारी चालान क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ से नेट बैंकिंग द्वारा जिस भी बैंक से आपको पेमेंट करना है उस बैंक से आप पेमेंट कर सकते हैं, या आप यहाँ से चालान डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये थी प्रोसेस QRMP scheme की GST challan कैसे क्रिएट करें। आशा करता हूँ वीडियो की जानकारी आपको यूजफुल लगी हो। धन्यवाद।